चर्चित अभिनेता Shekhar Suman ने भाजपा से अपनी नई राजनीतिक पारी की शुरुआत की है। भाजपा में शामिल होने के बाद उन्होंने A1TV से खास बातचीत में कई मुद्दों पर खुलकर अपना पक्ष रखा।
Shekhar Suman जी, जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी आज ज्वाइन किया, उनसे जानेंगे सर क्या वजह रही, किस तरह से आप प्रभावित रहे भारतीय जनता पार्टी से? जो आपने ज्वाइन किया?
उनके काम से, उनके जो दिशा उन्होंने निर्धारित की है, जो गति उन्होंने पकड़ी है, जो प्रगति उन्होंने दिखाई है, वो हम लोग एक बाहरी दायरे से तो देखते आए हैं, एक जनता के रूप में हमेशा देखते आए हैं, समझते आए हैं, पढ़ते आए हैं, सुनते आए हैं, उसका विश्लेषण करते आए हैं। और हमें लगा कि कभी हमें एक वक्त आता है जब आप भी कुछ करना चाहते हैं इससे प्रभावित होकर, और उसमें आप बरबस इससे जुड़ना चाहते हैं, लेकिन वो एक प्रक्रिया है। अगर मैं बाहर रह के भी कर सकता तो कर लेता, लेकिन ज़्यादा शक्ति मिलेगी कि मैं बहुत कुछ जो मैं करने निकला हूँ वो मैं कर पाऊँ।
अभिनेता के तौर पे आपने काफ़ी लंबी पारी बॉलीवुड में खेली, एक्टिंग करियर में आपका काफ़ी लंबा टाइम रहा है।
जी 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 जी।
राम के ऊपर आप क्या कहेंगे, क्योंकि विवादित बयान काफ़ी।
राम के ऊपर तो सिर्फ एक ही कहूँगा, एक ही चीज़, जय श्री राम। और सबको कहना चाहिए, राम एक आस्था है। राम को मजहब की तरह ना देखें, एक रिलीजन की तरह ना देखें। राम तो एक सोच है, एक जज्बा है। राम किस चीज़ के प्रतीक है? मर्यादा पुरुषोत्तम जब कहते हैं, the way a man should be और अ वुमन should be, मतलब सब कुछ उसमें अच्छा अच्छा हो, बिल्कुल सटीक हो। और ये तो कोशिश हर हम सबको अपने अंदर राम ढूंढना चाहिए। हम उस राम की बात कर रहे हैं जिन्होंने हिंदुस्तान को एक करके रखा है, और इसके लिए बीजेपी ख़ास तौर पे बधाई के पात्र हैं, ख़ास तौर पे नरेंद्र मोदी जी, जिनकी अथक परिश्रम, सोच और मेहनत और शायद ज़िद की वजह से ये संभव हो पाया। नहीं तो राम ये जब ये राम को भी आप राजनीति के घेरे में डाल देते हैं तो राम जी को भी इतने सालों तक भटकना पड़ा।
सर, राम भक्त जो है वो राष्ट्रभक्त हैं, इस तरह के बयान देखने को मिलते हैं।
देखिए, ये सब ये सब बयानबाजी सब है, इस पर बिल्कुल ना जाएं। किसने क्या कहा, कौन क्या कह रहा है, कैसे शब्दों का हेर फेर कर रहा है, ये सब ये सब उलझाने वाली बात है। हमने कहा सीधा साधा अपने देश के बारे में सोचें बस, और कुछ नहीं। और राम के बारे में सोचें, राम को एक अलग तरीके से देखें, उनको एक मजहब के दायरे में ना खड़ा करें, उनको कटघरे में ना खड़ा करें। राम हम सब के हैं और हम राम के हैं।
तो ये थे Shekhar Suman जी अभिनेता, जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी से प्रभावित होकर ये बीजेपी ज्वाइन की। मैं आरती राय, कैमरा पर्सन राधे के साथ A1TV Delhi.